तांडव एक web series जो 15 जनवरी को Amazon prime पे रिलीज़ हुई है, जिसके मुख्य किरदार में सैफ अली खान और Zeeshan Ayyub है। इस web series के रिलीज़ होते ही एक नई कंट्रोवर्सी भी शुरू हो गई, जिसमें वापस दो ग्रुप बट गए हैं, एक है राइट विंग, एक है लेफ्ट विंग। राइट का कहना है कि कुछ सीन्स में फिर से भगवान का मजाक बनाया गया है और कुछ कंट्रोवर्शियल सीन्स को गलत तरीके से दिखाया गया है। लेफ्ट का कहना है कि ये फ्रीडम ऑफ स्पीच है और इसमें कुछ गलत नहीं है। ना मैं लेफ्ट की तरफ से बोलूँगा, ना मैं राइट की तरफ से बोलूँगा, मैं आपको पूरी कंट्रोवर्सी सुनाऊंगा सेंटर में रहकर। बाकी डिसीजन आपका है, आपकी मर्जी है, आपको लेफ्ट में जाना है या राइट में जाना है। तो पहले थोड़ी स्टोरी की बात करते हैं, थोड़ा सा बैकग्राउंड जानते हैं कि इस web series में दिखाया क्या जा रहा है, फिर उस कॉन्ट्रोवर्शियल सीन की बात करेंगे कि उसमें क्यों कॉन्ट्रोवर्सी हो रही है, और वो सीन भी आपको दिखाऊंगा और मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको कम से कम स्पॉयलर्स दिए जाए। स्टोरी में सैफ अली खान को लीड रोल में दिखाया गया है, जो कि राइट विंग के लीडर के तौर पे दिखाए गए हैं और देश के पीएम बनने के लिए वो कुछ भी करने को तैयार है, यहाँ तक कि अपने बाप को भी मार देते हैं। उनके ऑपोजिट है Zeeshan Ayyub, जिनका नाम शिवा है। शिवा लेफ्ट विंग के लीडर की तरह दिखाए गए हैं, जो वीएनयू में पढ़ते हैं। जी हाँ, वीएनयू से आप समझ गए होंगे कि किस यूनिवर्सिटी को दिखाई जाने की कोशिश की जा रही है। और अगर आप अभी भी नहीं समझे तो इसमें वो आज़ादी वाले नारे हैं जो कन्हैया कुमार लिया करते हैं हर इंटरव्यू में, हर भाषण में। हाँ, अगर अभी भी नहीं समझे तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है, और अगर आप समझ गए हो कि ये जेएनयू है तो आगे बढ़ते हैं। तो बस यूं ही पूरी web series में पावर का खेल चलता रहता है। एक तरफ सैफ अली खान है, जिसको ऐसा नेता दिखाया गया है जो पीएम बनने के लिए पागल हुए पड़े हैं और किसी भी हद तक गुजरने को तैयार है। एक तरफ जिशान है जो एक स्टूडेंट है, जिसको दिखाया गया है कि अपने सिद्धांतों पर टिका हुआ है, देश में एक चेंज लाना चाहता है और किसानों के लिए काम करना चाहता है। तो अब कंट्रोवर्सी पर बात करते हैं। पहली कंट्रोवर्सी है एक सीन पर, पर वो सीन दिखाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पूरा मुद्दा क्या है। उसमें भगवान शिव के मुंह पर क्रॉस पेंटेड है ब्लू कलर से, और एक लड़का है जो नारद मुनि की एक्टिंग कर रहा है। वो दोनों आपस में मजाकिया तौर पर एक कॉन्वर्सेशन करते हैं, जिसमें राम भगवान का भी नाम लिया जाता है और थोड़ा अपशब्दों का भी प्रयोग करते हैं। तो मैं आपको ज़्यादा कुछ नहीं बताऊंगा, वरना कमेंट सेक्शन में हर बार की तरह लोग बोलेंगे कि मैं बायस हूँ, मैं राइट विंग की तरफ से हूँ या मैं लेफ्ट विंग की तरफ से हूँ। तो चलो देखते हैं वो सीन क्या है। दूसरी कंट्रोवर्सी है जेएनयू पर, जिसको असल में वीएनयू दिखाया गया है। इस web series में ये दिखाया गया है कि कैसे पॉलिटिकल पार्टी जेएनयू को यूज़ करती है अपने पॉलिटिकल फ़ायदे के लिए, बच्चों के साथ कितना गलत करती है, जो कि काफ़ी एक तरफा लगता है। ये सब मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये सब लोगों का कहना है ट्विटर पर। इन्हीं कंट्रोवर्सीज की वजह से ban Tandav now, boycott Tandav trend कर रहा है ट्विटर पर, और ये आपका निजी फैसला है कि आप इसका समर्थन करना चाहते हैं या नहीं। इसी बीच एक ग्रुप ऐसा भी है जो अमेजॉन को नुकसान पहुंचाने के लिए फेक ऑर्डर्स अमेजॉन पे कर कर उनको रिटर्न कर रहे हैं। पर उनको मैं बताना चाहता हूं कि नुकसान अमेजॉन का नहीं होता, ऐसे ऐसे नुकसान होता है इंडियन सेलर्स का। तो प्लीज़ अपनी वॉइस उठाने के लिए किसी और तरीके का इस्तेमाल करें, किसी और का नुकसान मत करो, थोड़ी खुद रिसर्च करो और फिर उस मुहिम का पार्ट बनो। ऐसे ही किसी के कहने पे भी अंधभक्ति मत करो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट सेक्शन में बताना आपका पूरी कंट्रोवर्सी पे क्या कहना है, आप इसके खिलाफ हो या इसके समर्थन में हो।